हेलो फ्रेंड्स आज का जो हमारा वीडियो है वो है लाइट बोक्स पर और यहां पर मैंने लिया है हाइफिन कंपनी का लाइट बोक्स लाइट बोक्स का यूज प्रोड़क्ट की फोटो शूट और वीडियोग्राफिक लिए होता है Suppose आप online में कोई भी product sell करते हो जैसे कि jewelry, shoes या फिर decorative items हमें उस product का एक high quality image की ज़ोराइट पड़ती है ताकि customer उसको देखे और उसकी तरफ attract हो सके आपके product की भले ही बहुत अच्छी quality हो मगर यदि आपने उसकी images अच्छी नहीं खीची है तो 100% chances है कि customer उसको reject कर देगा तो इस light box के ज़री आप अपने product की बहुत अच्छी images खीच सकते है चलिए अब ज़्यादा time waste नहीं करते हैं और करते हैं इसकी unboxing तो इसके साथ में सबसे पहले आपको मिलता है cable और यह आता है light control के साथ में यह हमारी cable और इसमें आप light control कर सकते हैं कम्या ज़्यादा और आपको मिलता है LED magnetic strips यह है magnetic strips जो हमारे light box में लगेंगी और यह है back drops जो आते हैं तीन color में light yellow, white और black यह है back drops जो हमारे फिर यह box के अंदर लगेंगे यह है black, यह है white और यह है light yellow और यह है हमारा final unit light box जिसको कि अब भी assemble करेंगे यह अपने आप में एक bag है जिसको आप कहीं भी carry करके एक जगे से दूसरी जगा ले जा सकते हैं चलिए अब करते हैं हम इसको assemble तो यह जो हमारा light box से इसको बनाना बहुत ही आसान है इसमें चारो तरफ well pro लगे हुए जस्ट आप इसको खोलते जाएए यह देखिए इसको यहां से खोलेंगे आप इसको फिर यहां से खोलेंगे एक के step यहां से और खोल जाएगा यह आपने देखा है मैंने इसको यहां से खोल दिया यहां पर इसकी फिर walls खड़ी हो जाएगी यह मैंने यहां पर walls खड़ी कर दिया इसकी अब यहां पर जो well pro है इसमें एक यहां पर attach हो जाएगा यह 30 seconds से कम time में ही बन जाता है पूरा box इसको मैंने यहां उपर लगा दिया यह लगा दिया मैंने यहां पर और इसको फिर मैंने यह पूरा box complete कर दिया यह देखें यह मेरा पूरा box बन चुका है यह आपको दिख रहे है यह box पूरा अब ready हो चुका है अब हम इसके अंदर photos खीच सकते हैं मगर एक काम बचा है भी LED लगाने का तो यह है हमारी LED strips यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यह magnetic points देके रखें और इसके उपर iron की strip है दोनों जगे पे तो यह उपर fix हो जाता है इसको fix करना बहुत ही आसान है यह मैं आपको बताता हूँ यह हमने ली अपनी LED strip इसको हमें सरफ उपर touch करना है यह देखें यह fix हो गई है अब मैं आपको इस तरफ वाली fix करके बताता हूँ बस अब यह fix हो गई अब यह जो पीछे वाला portion है यह देखें यह वाला जो hole है यहाँ से wire भार आएंगे last वाले से तो यहाँ से ज़र हमें wire भार निकाल लेता हूँ यह मेरे यहाँ से दोनो wire भार आगए अब वैल प्रो की मदद से मैं आपको इसको fix कर दूँगा अब हम कर लेते हैं इसमें connections हमारी LED strips लग चुकी है connections सारे हो चुके है सिर्फ एक काम बचा है वो है backdrop लगाने का और इस box में backdrop लगाने की बहुत अच्छी जगा दीके रखिए इसमें backdrops बहुत अच्छे से fit हो जाता है तो चलिए करते हैं अपना backdrop fit जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस box में तीन color के backdrops आते हैं black, light, yellow और white online business में सबसे ज़्यादा white color का use होता है इसलिए मैं आपको white backdrop लगा के दिखा रहा हूँ इसको लगाना बहुत ही simple है सबसे पहले आप क्या करेंगे इसको यहाँ पर fix कर देंगे जो यहाँ पर इसकी जगा दीके रखिए यह इसके अंदर चले जाएगा और एकदम अच्छे से fix हो जाएगा यह देखे यह मैंने fix कर दिया अब यह जो है यह उपर fix हो जाएगा इसको ज़रा मैं fix कर देता हूँ तो यहाँ पर हमने अपना white color का backdrop fix कर दिया है अब मैं ज़रा आपको इसको start करके बताता हूँ यह है हमारा light controller अब मैं ज़रा इसको on करता हूँ यह देखे मैंने इसको on किया अब मैं आपको यह दिखाता हूँ अब मैं इसके दिरी दिरी light बढ़ा रहा हूँ आप चाहे हैं तो यहाँ से भी photo click कर सकते हैं मैं ज़रा इसकी और रोशनी बढ़ाता हूँ दिरी दिरी और बढ़ाता जाता हूँ यह देखे मैंने इसकी इतनी रोशनी बढ़ा दी और अगर आपको इसको fix करना है तो well pro से आप इसको यहाँ पैसे fix कर सकते हैं ठीक हैं इसके बाद second जो आता है वो यह है आप यहाँ से भी click कर सकते हैं यह एक और देगे रखा है मैं आपको start करके दिखाता हूँ यह देखिए रोशनी धीमे कर सकते हैं तो आप रोशनी तेज भी कर सकते हैं यह हो गया इसके बाद जो final है वो यह है अगर आपको यह बड़ा object है उसमें आपको click करना है तो आप कर सकते हैं फिर आप यह देखिए इसमें आप अच्छे से photo खिष सकते हैं इसके बाद में जो photo खिषने का option है वो उपर से भी है यहां से आप चाहें तो photos को यहां से भी click कर सकते हैं यह आपको दिख रहा होगा तो यह है हमारा light box अभी हम लेते हैं इसे कुछ demo और देखते हैं कैसी इसी quality और कैसा इसका performance तो अब मैं आपको बताता हूँ light box सा quality कैसा है जैसे कि अभी मैं इस घड़ी का video shoot कर रहा हूँ नॉर्मल कंडिशन में यह मेरे को online में डालना है तो यह नॉर्मल कंडिशन में video shoot चल रहा है अब मैं करता हूँ इसको box के अंदर shoot तो यह हमारा box है अब मैं ज़रा इसका यह वाला जो cover है इसको मैं उठारके यहाँ पर fix कर देता हूँ ठीक है और इसकी light ज़रा मैं on कर देता हूँ यह देखिए यह मैंने light on कर दी अब यह जो घड़ी है इसको ज़रा मैं अंदर रख दूँगा क्योंकि मेरे को इसका video निकालना है तो यह देखिए मैंने इसको रख दी अंदर यह मैंने डखी अब हम करते हैं इसका video shoot यह देखिए यह quality आएगी मेरे को घड़ी ही अब एक बार आप video back करके देखिए तब आपको quality realize होगी कि light boxy quality कैसी होती है और एक normal shoot करने से quality कैसी आती है अब मैं आपको जड़ा थोड़ी image क्लिक करके दिखाता हूँ तो देखा आपने कितना अच्छा performances light box का अगर आप online business में grow करना चाहते हैं तो आपको चाहिए images की बढ़िया quality जो आपको इस light box से मिल सकती है अगर आपको इस light box related कोई question है तो आप मुझे mail या फिर comment कर सकते हैं तो अभी तक के लिए इतना ही stay safe and keep watching